What's up guys, welcome back to my channel. So guys, जैसे कि अगर आपने देखे होंगे मेरे लास्ट के कुछ वीडियोस, तो एक मैंने वीडियो डिलीवरी लेते वक्त दिखाया था और उसके बाद मैंने कुछ एसेसरीज लगवाई थी, उस वो दिखाया था मैंने आपको, और आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया। इसी तरीके से सपोर्ट बनाए रखना, बहुत सारी चीज़ें और बहुत सारा कंटेंट इस बाइक से रिलेटेड आता रहेगा। बिकॉज मैं आपको आज के इस वीडियो में एक ऑनेस्ट रिव्यू देना चाहता हूँ, क्योंकि हर प्रोडक्ट के साथ जहाँ बहुत खूबियाँ होती हैं ना, वहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो हर किसी राइडर को सूट नहीं करते हैं। तो आज हम उन्हीं कुछ पॉइंट्स पे बात करने वाले हैं। अगर आप ये बाइक लेने वाले हो तो आपको ये सारे पॉइंट्स पता होने चाहिए लेने से पहले कि आपको कहाँ कहाँ प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो चलो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता, फटाफट सीधा बात करते हैं इसके कुछ ऐसे पॉइंट्स जो कि आपको लेने के, परचेज़ करने के बाद आपको थोड़ा सा दिक्कत दे सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, पहला पॉइंट जिसकी मैं बात करना चाहता हूँ, अगर क्योंकि मेरी हाइट है 5'11 और आप देख सकते हो कि अगर मैं दोनों पैर अपने नीचे रखता हूँ तो मेरा सिर्फ टो तक नीचे आता है, और अगर मैं पहल अपना दूसरा फुट फुट रेस्ट पे रखता हूँ तो मैं बहुत ईजिली अपना पैर पूरा ज़मीन पर टच कर पाता हूँ। सो मेरा जो पहला पॉइंट है वो ये है कि अगर आपकी हाइट है 5'5 और इससे कम की, तो ये बाइक आपको थोड़ा सा दिक्कत देगी, खासकर सिटी राइड्स पे। अगर आप कहीं पर भी ऐसी जगह पर हैं जहाँ पे बहुत शार्प कट है या आपको बहुत ईजिली वहाँ पे टर्न करना है, तो अगर आपकी हाइट कम है तो थोड़ा सा ये बाइक आपको दिक्कत दे सकती है, क्योंकि अगर आपको ये टो के ऊपर ही संभालनी पड़ेगी और ये बाइक थोड़ी सी हैवी है। सो अगर आप इसमें पैनियर्स या लेग गार्ड्स ये सब कुछ लगाते हो, उसके बाद इस बाइक का वेट और बढ़ जाएगा। सो मुझे लगता है कि अगर आपकी हाइट 5'10 5'11 है तो ईजी है, ठीक है, आप ईजिली इसको हैंडल कर सकते हो। बट अगर आपकी हाइट है 5'5 से कम तो आपको थोड़ा सा चैलेंज हो सकता है, क्योंकि बाइक हैवी है और इतनी हैवी बाइक ना सडनली आपको टो पे जब हैंडल करनी पड़ती है तो थोड़ा सा दिक्कत आता है। तो जब आप टर्न करते हो उस टाइम पे भी थोड़ा सा दिक्कत आएगा कि अगर हल्का सा अगर आपको ऊंचाई वाली जगह आ जाती है तो आपको एक चैलेंज फेस करना पड़ेगा। और इसलिए जो मेरा पहला पॉइंट है वो यही है कि अगर आपकी हाइट ज़्यादा नहीं है तो आपको इस बाइक को लेने से पहले इसका टेस्ट राइड लेना चाहिए और आपको एक बारी अपने हाइट के अकॉर्डिंगली चेक करना चाहिए आप कितना कंफर्टेबल हो। अदरवाइज़ आप थोड़ा सा चैलेंज फेस करोगे इस बाइक के साथ, क्योंकि ये बाइक थोड़ी सी ऊंची है, जिसकी वजह से इसको हैंडल करना शॉर्ट राइड्स के राइडर्स के लिए थोड़ा सा चैलेंज रहेगा। ठीक है, तो ये था आज मेरा पहला पॉइंट। और अब सेकंड पॉइंट की बात करते हैं। सो, मेरा सेकंड पॉइंट आज का ये है कि जैसे कि आपको पता है कि ये एक एडवेंचर बाइक है और एडवेंचर बाइक नॉर्मली हैवी ही होती हैं ज़्यादा, बट इस बाइक में एक छोटा सा पॉइंट ऐसा है जो थोड़ा सा मुझे आ, ये कह लो कि थोड़ा सा ईजी नहीं है हैंडल करना, खासकर उन राइडर्स के लिए जो कि एक बहुत ज़्यादा हैवी बाइक नहीं लेना चाहते, उनके लिए ये थोड़ा सा और भी पॉइंट उनको डिस्टर्ब करेगा।
बिकॉज़ अगर आप इस बाइक का स्टैंड देखोगे, साइड स्टैंड, तो ये साइड स्टैंड जो है ना वो मैं आपको थोड़ा सा पास से दिखाता हूँ। तो अगर आप इसका स्टैंड देखोगे ना गाइस, तो इसका स्टैंड ना सीधा नहीं है, एक एंगल बन के आता है और जिसकी वजह से ये बाइक बहुत ज़्यादा झुक जाती है। और ये एंगल क्यों बनाया जाता है उसका रीज़न है आ, क्योंकि अगर ये सीधा होता तो ये आपका जो मेन स्टैंड है उससे टकरा जाता। और मेन स्टैंड क्यों दिया हुआ है इस बाइक में, बिकॉज स्पोक व्हील्स है और अगर कभी पंचर हो जाए तो आपको टायर चेंज करने के लिए मेन स्टैंड की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए मेन स्टैंड इस बाइक में नॉर्मली आजकल आप कई बाइक्स देखोगे जिसमें आपको ये स्टैंड देखने को नहीं मिलता है। सो, इस यही रीज़न है कि ये इससे टकराए ना, इसलिए साइड स्टैंड में एक एंगल दे रखा है। लेकिन इससे प्रॉब्लम क्या हो रहा है ना, इससे बाइक बहुत ज़्यादा झुक रही है और बहुत ज़्यादा झुकने से क्या होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। सो, क्या होता है कि आ, बहुत ज़्यादा बाइक झुकने की वजह से होता है कि जब एडवेंचर बाइक होती है ना उस पर बैठने का एक स्टाइल होता है। तो सबसे पहले आप एक फुट रेस्ट पे पैर रखते हो और आप सीधा खड़े हो जाते हो और उसके बाद आप ऐसे बैठते हो, ठीक है। सो नॉर्मल बाइक में क्या होता है कि नॉर्मल बाइक बहुत ज़्यादा झुकी नहीं होती, जिसकी वजह से जब आप इसके पैर फुटरेस्ट पे पैर रखते हो ना इस तरीके से, तो आप बहुत कॉन्फिडेंट होते हो बैठने के लिए। लेकिन ये बाइक बहुत ज़्यादा झुकी हुई है और अगर आपका वेट ज़्यादा है तो आपको ऐसा फील होगा कि बाइक एक साइड पे गिर सकती है। देख रहे हो, इस टाइम मुझे ऐसा फील हो रहा है कि बाइक इस तरफ झुक जाएगी और झुकेगी तो बाइक गिर सकती है, मुझे ऐसा फील हो रहा है। तो इस सेम चीज़ जब मैं उतर रहा होता हूँ तब भी सेम चीज़ फील होती है कि बाइक एक साइड पे कहीं गिर ना जाए, क्योंकि बाइक का स्टैंड की वजह से बहुत ज़्यादा बाइक नीचे है। तो बाइक बहुत झुकी हुई है, जिसकी वजह से थोड़ा सा कॉन्फिडेंस यहाँ पे लूज हो जाता है एक राइडर का कि कहीं बाइक एक साइड पे हो सकता है कि आने वाले टाइम पे बहुत ज़्यादा ये चीज़ जब मैं करूँगा बार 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 तो यूज टू हो जाऊँगा, लेकिन अभी स्टार्टिंग है और अभी मुझे ऐसा फील होता है कि ऐसा कॉन्फिडेंस नहीं आता, क्योंकि बाइक बहुत ज़्यादा बेंड होने की वजह से थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लूज कर जाता हूँ।
और जाता हूँ मैं।
सेम चीज़ की, क्योंकि ये बाइक जैसे कि मैंने बताया कि एडवेंचर बाइक है तो थोड़ी हैवी साइड पे रहती है, बट प्रॉब्लम क्या है कि बाइक बहुत ज़्यादा झुकी हुई है, उसी की वजह से इसी के साथ एक और अगर मैं थोड़ा सा एक्सटेंड करूँ इस पॉइंट को, तो एक और प्रॉब्लम जो फेस करनी पड़ती है वो ये करनी पड़ती है कि अगर आप एक ऐसी बाइक देख रहे हैं जो बहुत ज़्यादा हैवी नहीं आप लेना चाहते हो, राइड कर रहे हो इस बाइक पे, आपको बिल्कुल हैवी नहीं लगेगी। जब आप इसको नॉर्मल भी आगे पीछे कर रहे हो तो इतना हैवी फील नहीं होगा, लेकिन क्योंकि ये बहुत ज़्यादा झुकी हुई है बाइक इस टाइम पे, जब आप इस पॉस्चर से बाइक को सीधा करते हो सो ट्रस्ट मी आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा फोर्स लगाना पड़ता है। सो, आपको ऐसा फील होता है कि बाइक बहुत ज़्यादा हैवी है और इस तरीके इस पॉस्चर से सीधा करने के लिए आपको एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना पड़ रहा है। और अभी ये उस केस में है जहाँ मैंने पैनियर्स नहीं लगा रखे या मैंने लेग गार्ड्स नहीं लगा रखे, तो जब ये लगेंगे इसका हो सकता है कि बाइक में और वेट बढ़ेगा। तो ये वाला जो चीज़ है ये आपको थोड़ा सा दिक्कत दे सकता है। अगर आप बहुत ज़्यादा हैवी बाइक से डील नहीं करना चाहते हो तो आपको ये वाला पॉइंट जब आप ये बाइक लेने जाएंगे और टेस्ट राइड करेंगे तो ये वाला पॉइंट भी आप ज़रूर चेक कीजिएगा, एक बार साइड स्टैंड लगाकर उसको सीधा करने की कोशिश कीजिएगा, अगर आपको पता चलेगा कि कितना एक्स्ट्रा फोर्स लगाना पड़ता है। ये ही एक ऐसा सिनेरियो है जिसमें अगर आपकी हाइट कम है तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा, आ, क्योंकि ऑब्वियसली अच्छा बाइक की जो चॉइस होती है वो हमेशा आपके वेट, आपकी हाइट और आपके राइडिंग पोस्चर और राइडिंग स्टाइल के अकॉर्डिंगली आपको अपनी बाइक चूज़ करनी होती है। क्योंकि मेरी हाइट इस बाइक के अकॉर्डिंगली ठीक है, इसलिए मैंने ये बाइक चूज़ किया। बट ऑब्वियसली कि मैं भी ये फील करता हूँ कि जब मैं इसको साइड स्टैंड से सीधा करता हूँ तो मुझे एक्स्ट्रा फोर्स लगाना पड़ता है। तो ये मेरा सेकंड पॉइंट था। और हो सकता है कि ये जो मैं पॉइंट्स शेयर कर रहा हूँ ये मेरे पर्सनली मुझे फील हुए हैं, लेकिन मैंने कई राइडर्स से पता किया, जिन राइडर्स ने मेरे फ्रेंड सर्कल में ये बाइक खरीदी है, मैंने उनसे बात की है और बिलीव मी उन्होंने भी यही फीडबैक मेरे साथ शेयर किया है कि उनको भी ये चीज़ प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। सो मुझे लगा कि ये इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी चाहिए। अगर आप ये बाइक लेने वाले हो तो आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहेंगे। सो खैर, एक तीसरा पॉइंट और मैं बताता हूँ। इस बाइक को जब लॉन्च होने वाली थी तो एक पॉइंट था इसका, एक खासियत थी इस बाइक की जिसको बहुत हाइप किया गया, बहुत हाईलाइट किया गया ऑल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। But I am telling you कि मैं उसी आ, उसी से मैं एक चैलेंज फेस फेस कर रहा हूँ और अभी तक मैं उसको फिक्स नहीं कर पाया। हो सकता है फर्स्ट सर्विस पे जो एक्सपर्ट्स हैं, जो टेक्निकली इनके टेक्नीशियंस हैं, जो इनके एक्सपर्ट्स हैं, मैं उनसे बात करूँगा तो शायद तब फिक्स हो जाए, बट अभी नहीं हो पाया। इशू है या वो मेरे फ़ोन का इशू है, मुझे अभी ये भी एक्चुअली नहीं पता है, बट मैं आपको दिखाता हूँ कि वो इशू क्या है बेसिकली। सो गाइज, अपना नेक्स्ट पॉइंट, थर्ड पॉइंट बताता हूँ, जो कि बहुत ही मेजर भी पॉइंट कह सकते हो और बहुत अजीब सी चीज़ है जो मैं फेस कर रहा हूँ। तो मैं दिखाता हूँ आपको। मैं जाता हूँ अपने आरी के ऐप पे, ठीक है। मैं ऐप ओपन करता हूँ और बाइक मेरी ऑन है इस टाइम, और इस मैं गया नेविगेशन पे। तो नेविगेशन पे आप देखोगे अभी कुछ कनेक्ट नहीं है, अब कनेक्ट हो गया, यहाँ पे मैसेज भी आ गया, यू आर कनेक्टेड नाउ, ठीक है। और मैं अब जाता हूँ नेविगेशन पे गया मैं, मैंने आ, कोई भी एक रैंडमली लोकेशन सर्च करता हूँ मैं, इंडिया गेट मैंने लिखा, ठीक है, इंडिया गेट का मुझे दिखा रहा है, मैंने किया get direction and start direction, ठीक है। तो अभी आप देखोगे, अगर अगर आप देखोगे तो ये कनेक्ट हो चुका है, देख रहे हो, आपको नज़र आ रहा होगा, और ये turn by turn navigation connect हो चुका है। ये बिल्कुल सही काम कर रहा है, कोई इशू नहीं है मुझे, बिल्कुल सही काम करता है। लेकिन जैसे ही मैं इसका व्यू चेंज करूँगा तो ये डिस्कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आप गौर से देखना, मैं आपको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, दोनों चीज़ें एक साथ दिखाता हूँ। ये मेरा फ़ोन है, वो कंसोल हो गया। अब देखो, जैसे ही मैं इसका व्यू चेंज करूँगा और मैं नेविगेशन में आया, नेविगेशन को आप देखना जैसे ही डिस्कनेक्ट हो जाएगा, ये फ़ोन भी डिस्कनेक्ट हो गया, मेरा ऐप भी क्लोज हो गया अपने आप। तो ये प्रॉब्लम मैं काफ़ी टाइम से फेस कर रहा हूँ, जब से मैंने ली है मैं हमेशा ही ये वाला प्रॉब्लम मुझे फेस करना पड़ रहा है। और ये मतलब कि मैंने हर तरीके की आर एन डी करके देख ली, कई यूट्यूब पे वीडियो सर्च कर ली है, सब कुछ करके देख लिया, मगर ये चीज़ फि, फि, नहीं फिक्स हो पा रही है। हो सकता है कि मैं इनके जो एक्सपर्ट्स हैं उनसे बात करूँगा। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ कि जैसे मैं कनेक्ट किया, कनेक्ट हो गया अभी, ठीक है, ये काम नहीं कर रहा है। इसके अलावा मैं कोई भी चीज़ पे जा रहा हूँ ना, जैसे मैं म्यूज़िक पे जा रहा हूँ तो म्यूज़िक प्रॉपर काम कर रहा है, जितनी भी मेरी लिस्ट है फ़ोन की, कॉल डाल, ये वो सब कुछ, वो सारा कुछ काम कर रहा है, सब प्रॉपर वर्क कर रहा है, बट ये नेविगेशन काम नहीं कर रहा है। तो ये मेरा एक थर्ड पॉइंट है। सो अगेन मैं वही चीज़ रिपीट करूँगा कि अगर आप परचेज कर रहे हो तो इस चीज़ को ज़रूर देखना। हो सकता है कि इसमें फ़ोन का इशू हो, हो सकता है कि इसमें मतलब कि कोई और प्रॉब्लम हो या मीटर में प्रॉब्लम हो। आ, अगर आपको लग रहा है कि आपका आ, जो मीटर कंसोल है ये अपडेट नहीं है, तो इसका तरीका मैं आपको बता देता हूँ एक बारी। आप ये जो थ्री डॉट्स हैं मोर की, इस पर क्लिक करना और आप ऊपर एक ऑप्शन देखोगे माई डिवाइस का, इस पर क्लिक करना। आपका ये जो आप देखोगे यहाँ पे आपका कनेक्टेड दिख जाएगा, ठीक है। कनेक्टेड पे आप थ्री डॉट पे क्लिक करना, इंफॉर्मेशन सेटिंग्स पे जाना। अगर आपका ये अपडेटेड नहीं होगा तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट के आगे एक ऑप्शन आ रहा होगा, उस पर क्लिक कर देना, क्योंकि मेरा अपडेटेड है वो ऑप्शन अभी आ नहीं रहा। तो ये अपने आप क्लिक, ये थोड़ी देर टाइम लेगा और ये फ़ोन उस टाइम पे आपका अपडेट मोड पे चला जाएगा, ये भी अपडेट मोड पे चला जाएगा और जब ये अपडेट होगा तो अचानक ये थोड़ी देर के लिए ऑफ हो जाएगा। लेकिन जब तक ये ऑफ रहेगा आपको बाइक बंद नहीं करनी है, बाइक ऑन रखना है तब तक, और थोड़ी देर के बाद ये अपने आप चालू हो जाएगा, तो ये अपडेट हो जाएगा आपका। तो इस तरीके से ये अपडेट हो जाएगा। लेकिन मैंने ये अपडेट भी करके देख लिया, मैंने आ, कई बारी ये ऑप्शन सिलेक्ट करके देख लिया, कोशिश कर ली, ट्राई कर लिया, बट कुछ नहीं हो रहा। सब तरीके की आर एन डी करके देख चुका हूँ, यहाँ तक कि ऐप भी अनइंस्टॉल करके दोबारा इंस्टॉल करके देख चुका हूँ, नहीं हो पा रहा है ये। आई don't know कि इसका रीज़न क्या है, आ, ये मेरे को पता करना पड़ेगा जब मैं फर्स्ट सर्विस सेंटर पे जाऊंगा तब। तो अगर आप में से किसी को भी ये चीज़ पता है कि ये कैसे फिक्स होती है और किसी ने अपने फ़ोन पे या किसी ने अपनी बाइक पे ये फिक्स किया है, कनेक्ट किया है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना, एक हेल्प होगा। आ, कुछ मेरे से आपको सीखने को मिलेगा, कुछ आपसे मुझे सीखने को मिलेगा। इसी तरीके से एक दूसरे की सपोर्ट बनी रहेगी। बाकी आज का वीडियो यही था यार आ, कि जितने भी मेरे भाई लोग, जितने भी राइडर्स ये बाइक लेने की सोच रहे हैं, ये छोटे छोटे पॉइंट है यार। हो सकता है कि ये बहुत ज़्यादा बहुत मेजर पॉइंट्स ना हो, हो सकता है आपके लिए बिल्कुल काउंट ही ना करते हो आप इन पॉइंट्स को, लेकिन मुझे लगा कि ये इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करनी चाहिए, बिकॉज मैं ये सारे इश्यूज फेस किए मैंने। ये जो मैं बाइक आपको बता रहा हूँ ना, इतना झुका हुआ है, ये कभी कभार ऐसा आपको फील होगा कि जब आप बाइक सडनली उठा के बैठने लगते हो, बाइक डिसबैलेंस भी होती है। तो क्योंकि ऑब्वियसली आप इतना फोर्स लगा नहीं रहे जितना बाइक मांग रही थी, आपको एक्सपेक्ट नहीं था कि इतना जोर लगाना पड़ेगा। तो ये छोटे छोटे पॉइंट होते हैं, मगर यही चीज़ें होती हैं यार जो आप बाइक परचेस करते टाइम में आपको देखनी होती हैं। तो ठीक है गाइस, अगर आपका वीडियो, आज का वीडियो अगर आपको हल्का सा भी यूज़फुल लगा लगा कि कुछ इन्फॉर्मेशन मैंने ऐसे शेयर किया जो आपके काम की हो, सो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना यार, शेयर करना, subscribe कर लेना। और आपके लाइक करने से ना मोटिवेशन बहुत मिलता है। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोग बहुत सपोर्ट कर रहे हो और बाइक को बहुत पसंद कर रहे हो, तो आपकी सपोर्ट की वजह से मैं बहुत अच्छा सा कंटेंट लेके भी आ पा रहा हूँ। सो बहुत जल्दी दो तीन पॉइंट बता देता हूँ कि और नेक्स्ट वीडियोस में क्या आने वाला है। तो मैंने अभी तक ना इसकी राइड के वीडियो शेयर नहीं करे, बिकॉज मैंने इसकी राइड तो की है एक हाईवे की, बट मैं अभी और इसको एक्सप्लोर करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरी बाइक का भी नंबर नहीं है, मैंने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया, रजिस्ट्रेशन मेरा 2024 का रहेगा, जिसकी वजह से मैं अभी बहुत लंबी राइड्स कर नहीं पा रहा हूँ। तो आने वाले टाइम में आप इसकी लॉन्ग राइड्स भी देखोगे, सो तब मैं ज़्यादा अच्छे से इसके रिव्यूज़ दे पाऊँगा, राइड रिव्यूज़। इसी तरीके से बहुत सारा कंटेंट आता रहेगा, बस मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, आपकी सपोर्ट रहे, ऊपर वाले का आशीर्वाद रहे और मेरी ये मेहनत चलती रहेगी। तो आपके लिए बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट मैं लेकर आता रहूँगा। अभी एसेसरीज बहुत सारी आनी है, वो सब दिखाऊंगा मैं आपको। Leg guards, pannier, saddle bags, ये वो सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। एक इसका कॉम्बो आता है पूरा एसेसरीज का, जो मैं सोच रहा हूँ कि लगवाने के लिए, वो जैसे ही आरी की तरफ से लॉन्च होगा मैं लगवाऊंगा। सो गाइज, मैं आया था आज कंटेंट बनाने के लिए और बाइक का कंटेंट बना रहा था, लेकिन बहुत सारे अपने साथ ऐसे यंगस्टर नज़र आए जो बाइक को देख के बहुत एक्साइटेड हुए, फोटोग्राफी करी, सब कुछ किया, वो तो आपको इंस्टा पे नज़र आएगी। बट मैं इन सब भाइयों से मिलवाता हूँ, इनसे पूछता हूँ बाइक इनको कैसे लगी।
तो गाइस ये देखो,
ये सारे बच्चे स्कूल के और मुझे कंटेंट बनाता हुआ देख कर रुके, ये सारे सबने बात करी, बहुत मजा आया मुझे इन सब बात करी। पहले ये तो बाइक कैसे लग रही है, और चैनल पे सपोर्ट तुम सबकी तरफ से होगी।
यस गाइस भाई को लाइक करो एंड सब्सक्राइब करो और इंस्टा पे इनकी आइडिया फॉलो करो।
चलो ठीक है, ठीक है। तो गाइस ये बहुत बच्चे एक्साइटेड, मजा आता है देख कर ना कि अगर आप कोई मेहनत कर रहे हो और आपको कोई अप्रिशिएट कर रहा है। बाइक इन सबको बहुत अच्छी लगी, सबने फोटोग्राफी वगैरह कराई है, वो भी मैं एंड में डाल दूंगा ब्लॉग के, तो आप लोग देख लेना, ठीक है। बाकी तुम लोग बंक मार के तो नहीं जा रहे कहीं मैं ब्लॉग डालूं तुम्हारे पेरेंट्स देख लें,
अरे नहीं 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 कोई दिक्कत नहीं
कोई दिक्कत नहीं। तो गाइज इसी के इसी पॉजिटिव नोट के साथ इस ब्लॉग को एंड भी करते हैं यहीं पर। और आई होप कि आज के वीडियो से आपको बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है, यूजफुल इन्फॉर्मेशन मिली है। अगर यहाँ तक वीडियो देख लिया तो लाइक कर लेना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, आपकी सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। और नेक्स्ट मिलता हूँ एक अच्छे से ब्लॉग में अच्छे कंटेंट के साथ। So till then take care, bye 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 bye.
भाई को लाइक करो।